if m and n are positive integers and m minus n is an even number then m square minus n square is हमें बोला क्या है m और n positive integer है और m minus क्या है m minus n is an even integer तो कभी भी यह देर रखा हो कि m और n even integer है तो क्या होगा या तो दोनो m और n even होंगे या दोनो odd होंगे कभी भी अगर आपको इतर रखाना m minus n m और n का difference अगर आपको even देर रखा है तो मतलब या तो दोनों के दोनों even है या दोनों के दोनों odd है ठीक है तो आप हमें क्या find करना है find m square minus n square यह अपने पास है हमें पताना है किसे divisible है find m square minus n square is divisible by is divisible by तो मैं यह कैसे गरूँआ देखिए m square minus n square क्या हो जाएगा तो n square minus n square basically क्या है m minus n और m plus n अब आप मान लो कि यह दोनों number अगर odd है अगर दो number odd है उनका difference कितना आएगा even आएगा अगर M और N दुनों even है तो भी इनका difference क्या आएगा even आएगा ऐसे ही अगर M और N दुनों even होंगे या दुनों odd होंगे तो भी इनका difference क्या आएगा even आएगा तो basically क्या हो रहा है even multiplied by even ये even का मतलब इसको मान लो 2P even number क्या ओता है जो 2 का multiple होता है यह भी यह बना तो इसको मान लो 2Q, तो यह finally क्या आ गया, 4PQ आ गया, जब यह 4PQ आ गया, तो मैं क्या बोलूँगा, therefore, the given, m²-n² is always divisible by 4, is always divisible by 4, में बात आपने यह ध्यान लगी है, कि कभी भी कोई दो नंबर हैं, जो दोनों even हैं, या दोनों odd हैं, तो उनका difference भी even होगा, और उनका sum भी even होगा, दो even नंबरों को multiply करोगे, तो जो result आएगा, वो पक्का force टे डिवाइड होगा, तो हमारा होगे option number 1 is our answer,